Hello Dosto, स्वागत है आप सबका मेरी इस नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आपने अभी पाँच लाख वाला हेल्थ कार्ड नहीं बनवाया है, जिसे Ayushman card कहते हैं, तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Ayushman card की एक नई अपडेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Ayushman card के तरफ से एक नई बेनिफिशरी पोर्टल देखने को मिली है, जिसके अंतर्गत आप अपना Ayushman card घर बैठे ही बनवा पाएंगे, वो भी केवल अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप की सहायता से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सारे प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वहां पर आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ जाएंगे, जिसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। और अगर आपने इस वेबसाइट को मोबाइल में ओपन कर रखा है तो डेस्कटॉप मोड ऑन करना ना भूलें। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पर आपको लॉगिन का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, जहाँ पर आपको सबसे पहले लॉगिन करना होगा। उसके लिए आप यहाँ पर एक mobile number इंटर कर देंगे। Mobile number इंटर करते ही दोस्तों आपको उसके सामने एक वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपने जो mobile number दिया था उस पर एक ओटीपी भेज दी जाएगी। उस ओटीपी को यहाँ फिल करके, कैप्चा फिल करके लॉगिन के बटन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ फर्स्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद स्कीम के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपने स्टेट की स्कीम को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों अलग-अलग स्टेट के लिए अलग-अलग स्कीम शो होगी, पर सभी स्टेट के लिए एक कॉमन स्कीम होगी PMJAY करके। यहाँ पर दोस्तों मेरे स्टेट में राशन कार्ड का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो मैं राशन कार्ड को सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं अपनी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ, जिस डिस्ट्रिक्ट से मैं हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सर्च बाय पर क्लिक करते हैं। सर्च बाय पर क्लिक करते ही फैमिली आईडी मांग रहा है। अगर आपके पास राशन कार्ड है तो राशन कार्ड की आईडी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं है इसलिए मैं स्कीम के ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी स्कीम को चेंज कर ले रहा हूँ। यहाँ पर PMJAY को सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। दोस्तों सबसे बढ़िया स्कीम होगी आपके स्टेट में PMJAY को ही सेलेक्ट करें। और उसके बाद लास्ट में सर्च बाय को क्लिक करता हूं तो यहां पर सबसे बेस्ट होगा आधार नंबर। आधार नंबर पर क्लिक करके आधार नंबर फिल करके यहाँ पर आप इस आइकन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही दोस्तों आपका डिटेल ओपन हो जाएगा। और अगर आपका Ayushman card पहले से बना हुआ होगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको डाउनलोड का एक ऑप्शन दिखाई देगा। और अगर आपका Ayushman card नहीं बना होगा तो यहाँ पर एक एडिट फॉर्म का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, जिस पर क्लिक करके दोस्तों आप अपने Ayushman card को अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के कुछ दिन बाद आपका Ayushman card अप्रूवल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड का एक ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर इस बॉक्स को क्लिक करके अलाउ के बटन को क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पर सेलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ऐसा करते ही दोस्तों आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको आधार ओटीपी को सेलेक्ट करना होगा। ऐसा करते ही आपके रजिस्टर्ड mobile number पर एक ओटीपी भेज दी जाएगी, जिसे वेरीफाई करते ही आपका Ayushman card download हो जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही कोई सवाल हो तो कमेंट्स जरूर करें। साथ ही इस तरह की इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए।